इस वीडियो में हम लोग बाई put option strategy सीखने जा रहे हैं, जिसे कई बुक्स में लॉन्ग put option strategy भी कहा गया है। मान लीजिए इन फ्यूचर अगर आप कोई भी कोर्स लेते हैं या अगर आप कोई भी बुक पढ़ते हैं तो हो सकता है वहां पर इसका जो नाम हो वो लॉन्ग put option strategy लिखा हो, इसलिए मैंने दोनों नाम लिखे हैं जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो। आज तक जब भी आपने put option को बाय किया, क्या आपको पता था कि उस समय स्टॉक के प्राइस के साथ क्या होना चाहिए? लेट से कि आपने स्टॉक ऑप्शन बाय किया हो, हो सकता है आपने इंडेक्स ऑप्शन को बाय किया हो, तो क्या आपको पता था कि उस समय इंडेक्स के प्राइस के साथ क्या होना चाहिए? अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो में मैं आपको वो सारी बातें बताऊंगा। जब भी आपने put option को बाय किया, क्या आपको पता था कि कितना प्रॉफिट हो सकता है, कितना लॉस हो सकता है, कितना आरओआई होगा, that is called return on investment, POP कितना होगा, that is called probability of profit. और जब भी आपने put option को बाय किया तो क्या आपको पता था कि क्या PayOff Chart बन रहा है, किस प्रकार से उसको रीड करते हैं? क्योंकि इन फ्यूचर मान लीजिए आप अपना जो कैरियर है वो ऑप्शन ट्रेडिंग में बनाते हैं, तो PayOff Chart रीड करना आपको आना ही चाहिए, क्योंकि वहां पर आप मल्टीपल स्ट्रैटेजी यूज करेंगे, किस तरह से ब्रेक इवन पॉइंट आता है, किस तरह से PayOff Chart को रीड किया जाता है, इन सभी के बारे में आपको नॉलेज चाहिए होगा। और ये बिल्कुल ही बेसिक वीडियो है जहां पर आपका जो बेस है वो बिल्ड होगा option strategy के लिए। यहां पर मैं सिर्फ और सिर्फ आपको यही नहीं बताऊंगा कि प्राइस और पुट के बीच में क्या रिलेशन है, बल्कि मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप कौन सी स्ट्रैटेजी यूज करके put option को बाय करके एक अच्छा पैसा कमा सकते हैं। अब यहां पर एक सवाल आता है कि हमें put option कब बाय करना चाहिए। जब भी आपने एनालिसिस की हो और आपको ये पता चला हो कि प्राइस गिरने वाली है, तो हम लोग put option को बाय करते हैं। मतलब क्या हुआ, price is inversely proportional to put option. अगर प्राइस गिरेगा तो put option की जो वैल्यू है वो बढ़ेगी। तो हमें ऐसा स्टॉक फाइंड करना चाहिए, या अगर आप इंडेक्स में ट्रेडिंग कर रहे हो तो प्राइस गिरना चाहिए। अब आइए इस स्लाइड में आगे की तरफ बढ़ते हैं और इसको थोड़ा सा डीपली समझते हैं। तो सबसे पहला सवाल हमारे पास ये आता है कि व्हाट्स your view, मतलब जब आप put option को बाय कर रहे हैं तो आपका व्यू क्या होना चाहिए। तो यहां पर मैंने लिख रखा है कि आपका जो व्यू होना चाहिए वो बेरिश से होना चाहिए। अब बेरिश में क्या होता है, जो प्राइस होती है वो गिरती है। तो यहां पर मैंने एक लाइन भी लिखी है, price should fall and quickly. मान लीजिए आपने कोई भी स्टॉक ऑप्शन को बाय किया या आपने इंडेक्स ऑप्शन को बाय किया और प्राइस है वो धीरे धीरे गिर रहा है, और लेट से कि आपने जो put option को बाय किया है उसकी प्रीमियम हंड्रेड रुपीज है।
तो क्या होगा कि आप तो कहोगे कि सर ये जो स्टॉक या इंडेक्स का जो प्राइस है वो तो गिर रहा है, मेरे प्रीमियम की वैल्यू बढ़नी चाहिए, बट ये बढ़ नहीं रहा है। रीजन एक ही है, थीटा डीके। अगर ये स्लोली गिरेगा तो आपका जितना इसमें इंक्रीमेंट होना चाहिए था वो कंज्यूम कर लेगा थीटा डीके। तो प्राइस क्या होना चाहिए, तुरंत गिरना चाहिए। मतलब क्या होना चाहिए, प्राइस कुछ इस प्रकार से गिरना चाहिए, मतलब ज़्यादा टाइम नहीं लगाना चाहिए। अगर ज़्यादा टाइम अगर लेगा तो जितना जो प्रीमियम में इंक्रीमेंट होना चाहिए था उतना आपको इंक्रीमेंट नहीं देखने को मिलेगा। तो हमारा व्यू क्लियर हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि कौन सी स्ट्रैटेजी हमें यूज करनी चाहिए put option को बाय करने के लिए। और इसमें आपको क्या करना है कि आपको इन सभी स्ट्रैटेजी के बारे में खुद पढ़ना है एंड इसके ऊपर आपको प्रैक्टिस करना है एटलीस्ट पाँच से छः महीने, जिससे आपको ये पता चल सकेगा कि कौन सी स्ट्रैटेजी जो है वो आपके लिए बेटर है। ध्यान रखिएगा, आपके लिए जो बेटर है वही आपको बेनिफिट देगा, दूसरे के लिए क्या अच्छा है क्या खराब है उससे आपके जीवन में कोई भी फर्क नहीं आएगा। तब आइए स्ट्रैटेजी की तरफ बढ़ते हैं। तो स्ट्रैटेजी, सबसे पहला जो स्ट्रैटेजी है वो है ब्रेकडाउन का। मान लीजिए कोई स्टॉक का जो प्राइस है वो बार बार एक लेवल को टच करता है और इसको ब्रेक करने की कोशिश करता है। जैसे इसको ब्रेक करता है इसको हम लोग ब्रेकडाउन कहते हैं और आप यहाँ पर put option को बाय करते हैं। तो आज का जो डेट है वो है ट्वेल्थ जून का और मैं आपको एक चार्ट के बारे में बता देना चाहूँगा, टाटा स्टील। आप टाटा स्टील का चार्ट देख लीजिएगा। टाटा स्टील में अभी सपोर्ट जो है वो ब्रेक हुआ है, तो वहां पर आप एक अच्छा put option को बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक सवाल किया जा सकता है, क्या सर हमें सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट के ब्रेकडाउन पे बाय करना चाहिए? नहीं, यहाँ पर मल्टीपल पैटर्न्स है। जो मोस्ट कॉमन है मैं वो लिख देता हूँ। पहला होता है इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर, और ये इंट्राडे और पोजिशनल दोनों के लिए है। दूसरा है सपोर्ट, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया और मैंने अभी ट्वेल्थ जून को एक एग्जांपल दिया है टाटा स्टील का। और आप inverted pole and flag pattern में भी put option को बाय कर सकते हैं। देखिए ये तीनों मेरे फेवरेट्स हैं, इसलिए मैंने आपको बताया है। तो इन तीनों के बारे में स्टडी कीजिए, अगर नहीं आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, मैं आपको कुछ दिन में ये सारे वीडियो अपलोड कर दूंगा। अब इसके बाद देखते हैं कौन सी स्ट्रेटजी हम लोग और यूज कर सकते हैं put option को बाय करने के लिए। रिवर्सल, मान लीजिए प्राइस कुछ इस प्रकार से मूव कर रहा है और रिवर्सल पे हो सकता है एक इन्वर्टेड हैमर बन जाए और यहाँ से प्राइस फॉल हो सकता है। तो इस केस में हम लोग put option को बाय करते हैं। अब यहाँ पर एक सवाल और आ सकता है कि सर रिवर्सल के लिए हमें क्या-क्या देखना पड़ेगा, मतलब कौन से पैटर्न हमें स्टडी करने पड़ेंगे। तो पहला है इन्वर्टेड हैमर का, दूसरा है डबल टॉप, तीसरा है triple top, bearish engulfing. Bearish engulfing का मैं पैटर्न बना देता हूँ। देखिए नाम थोड़े से बड़े हैं इसलिए मैं लिख नहीं रहा, लेकिन आप ध्यान से सुनिएगा।
अगर ये टॉप पे बनता है तो यहाँ से इसके जो गिरने की प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। फिर थ्री कैंडल स्टिक पैटर्न में आप इवनिंग स्टार को भी ले सकते हैं और एक और जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए वो है ग्रेवस्टोन डोजी। अगर ग्रेवस्टोन डोजी टॉप पे बनता है तो वहां से इसके रिवर्सल के जो चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। अब आइए देखते हैं थर्ड स्ट्रैटेजी। थर्ड स्ट्रैटेजी है रिट्रेसमेंट का। अब इसमें क्या होता है, प्राइस नीचे गिरता है देन ये रिट्रेस करता है। कई लोग यहाँ पर फिबोनाची लगा के ये कैलकुलेट करते हैं कि कितना परसेंट का रिट्रेसमेंट हुआ एंड देन यहाँ पर वो put option को बाय करते हैं। मैं क्या करता हूँ कि ये जो लाइन है, मतलब प्राइस जो है अगर यहाँ तक गिरी है और यहाँ से, यहाँ से जो प्राइस है यहाँ से क्या हुआ है, बाइंग आई है। अगर ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो मैं यहाँ पर put option को बाय करता हूँ। आप रिट्रेसमेंट पे भी बाय कर सकते हैं अगर आपको फिबोनाची अच्छे से आता है तो। टू बी ऑनेस्ट मुझे पर्सनली उतना कोई खास इंटरेस्ट नहीं है किसी भी इंडिकेटर या ऑसिलेटर में, मैं प्योरली प्राइस एक्शन ट्रेडर हूँ। तो ये बात रही रिट्रेसमेंट की। चौथी स्ट्रैटेजी हमारे पास कौन सी है, और ये है इनसाइड कैंडल ब्रेकडाउन। और ये स्ट्रैटेजी काफ़ी ज़्यादा आपको बेनिफिट देगी। इसमें क्या होता है कि एक कैंडल बनता है और ये इंट्राडे और पोजिशनल दोनों में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देती है। आप जब भी कहोगे मैं इस पर आपको लाइव ट्रेड करके दिखा दूंगा। तो एक कैंडल बनी और ये रेड कलर की कैंडल है, एक सेलिंग आया, देन क्या हुआ, थोड़ा सा प्राइस ऊपर गया और ये, ये जो लो है इसको ब्रेक नहीं करना चाहिए। जैसे ही ये लो ब्रेक करेगी हम लोग यहाँ पर put option को बाय कर सकते हैं। और हमारा स्टॉप लॉस इस केस में क्या होता है, ये वाला, इसका जो हाई है ये हमारा स्टॉप लॉस होता है। और ये निफ्टी और बैंक निफ्टी में काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। तो आप क्या करेंगे, पाँच मिनट का चार्ट ओपन करके बैंक निफ्टी में लास्ट थर्टी डेज का देखिए, आपको एटलीस्ट ऐसा पैटर्न जो है मोर देन फिफ्टी टाइम्स मिलेगा और फिफ्टी में से कम से कम थर्टी फाइव टाइम्स आपको प्रॉफिट होगा put option के बाइंग में। तो आई होप कि स्ट्रैटेजी वाला जो पार्ट होगा वो काफ़ी क्लियर होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं जरूर रिप्लाई करूंगा। अभी तक हमने ये सीखा कि put option को कब बाय करना चाहिए। put option के बाय के बाद जो केसेस बनते हैं अब हम लोग उसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कई टर्म्स लिखे हैं, max profit, max loss, break even. Break even में थोड़ा सा डिस्कस कर देना चाहूंगा यहीं पर। ब्रेक इवन एक ऐसा पॉइंट होता है, मतलब एक ऐसा प्राइस होता है कि अगर एक्सपायरी के दिन अगर आपका जो प्राइस है, हो सकता है स्टॉक या इंडेक्स अगर क्लोज करता है तो आपका जो ब्रेक इवन होगा, मतलब जो आपका लॉस होगा वो जीरो होना चाहिए। मतलब अगर ब्रेक इवन पॉइंट पे हमारे स्टॉक या इंडेक्स का प्राइस क्लोज करता है तो हमारा लॉस जीरो होगा। उसके बाद R O I, that is called return on investment देखेंगे, फिर उसके बाद पी ओ पी देखेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा चार पांच टर्म्स लिखे हैं। टू बी ऑनेस्ट मुझे थ्योरी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, इसलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू सिखाने जा रहा हूँ। तो एग्जाम्पल पर ध्यान दीजिएगा और ये आपका बेस बिल्डअप करेगा। लेट्स से कि मैंने एक स्टॉक लिया रिलायंस का।
और इसका मैंने 2800 का पुट ऑप्शन को बाय कर लिया, पीई। इसकी प्राइस कितनी है, लेट्स से फिफ्टी रुपीज़। अगर मैंने इसको फिफ्टी रुपीज़ में बाय किया तो मुझे कितना पे करना पड़ेगा, बारह हज़ार दो सौ पचास। अब ऐसा क्यों? क्योंकि इसका जो लॉट साइज है वो है टू फिफ्टी का। तो हमारा इन्वेस्टमेंट कितना होगा, ट्वेल्व थाउजेंड टू फिफ्टी का हमारा इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट, आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा, इन्वेस्टमेंट है। अब देखिए यहाँ से क्या हो सकता है कि जो रिलायंस है, लेट्स से रिलायंस का भी प्राइस चल रहा है ट्वेंटी एट हंड्रेड और आपने एटीएम ही बाय किया है। एटीएम, आईटीएम, ओटीएम में अगर कोई भी दिक्कत है तो मैंने ऑलरेडी इसमें एक वीडियो बना रखा है, आप उसे जाके देख सकते हैं। मान लीजिए इन फ्यूचर जो प्राइस है वो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड पर आ जाती है, तो आपका ये जो प्रीमियम है वो अराउंड वन फिफ्टी के पास आ जाएगा। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो प्रॉफिट होगा वन फिफ्टी इंटू टू फिफ्टी हो जाएगा। तो आप इसे कैलकुलेट कर लीजिएगा। देखिए हमने पे कितना किया था बारह हज़ार दो सौ पचास को, तो बारह हज़ार दो सौ पचास प्लस कितना सौ पॉइंट का इंक्रीमेंट हुआ, तो सौ पॉइंट में आपको प्रॉफिट कितना होगा, टू फाइव जीरो का लॉट है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट, जो कि आएगा आपका thirty seven thousand five fifty के आसपास। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने ट्वेल्व थाउजेंड लगा के थर्टी सेवन थाउजेंड, मतलब हमने पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट कमा लिया। ऑलमोस्ट ये हमारा कितना हो गया, ट्रिपल हो गया। तो बारह हज़ार लगा के अगर हमें प्रॉफिट हो रहा है अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास, तो ये तो हमारा डबल हो गया, मतलब इसे क्या कह सकते हैं, टू हंड्रेड परसेंट रिटर्न्स। मान लीजिए प्राइस जो है वो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड पर आ जाती है। अगर ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड पर आती है तो इसकी जो प्राइस होगी, मतलब ये जो प्रीमियम है इसकी प्राइस होगी अराउंड टू फिफ्टी के आसपास। तो आप thirty seven thousand five fifty में पच्चीस हज़ार और जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा अराउंड फिफ्टी टू थाउजेंड प्लस के आसपास। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपका प्रॉफिट है वो कितना भी ऊपर जा सकता है। लेट से कि प्राइस जो है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पर चली जाती है, तो क्या होगा आपका प्रीमियम का वैल्यू अराउंड थ्री फिफ्टी के आसपास। ये मैं कोई हाइपोथेटिकल नहीं बोल रहा हूँ, ये कैलकुलेटेड वैल्यूज है, प्राइस इसके आसपास ही होगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो प्रॉफिट है वो अनलिमिटेड है। मतलब क्या हो रहा है कि प्राइस जितना गिरता चला जाएगा प्रॉफिट हमारा उतना बढ़ता चला जाएगा। अब बात करते हैं लॉस की। आपने कब बाय किया था ट्वेंटी एट हंड्रेड पर, और एक्सपायरी के समय प्राइस या तो ट्वेंटी एट हंड्रेड या इसके ऊपर अगर चली जाती है तो ये जो प्रीमियम है वो जीरो हो जाएगा। तो आपने जितना इन्वेस्टमेंट किया था 12,250, ये हो जाएगा जीरो। क्यों होगा जीरो? क्योंकि इस प्रीमियम की वैल्यू हो जाएगी जीरो। तो आपका मैक्सिमम लॉस कितना है? 12,250। मतलब क्या हुआ कि जो आपका मैक्सिमम लॉस है वो फिक्स है, मतलब हमें अनलिमिटेड लॉस नहीं हो रहा है। प्रॉफिट हमें अनलिमिटेड है लेकिन लॉस हमारा फिक्स है। अब बात करते हैं प्रोबेबिलिटी की। देखिए, आपने प्रेडिक्ट किया कि जो डायरेक्शन है वो नीचे जाना चाहिए, तब आपको प्रॉफिट होगा। लेकिन इसके अलावा भी दो और केसेस बनते हैं। एक, जब प्राइस ऊपर चली गई, जब प्राइस ऊपर चली गई तब तो आपका डायरेक्शन ही गलत हो गया, तो यहाँ पर तो आपको लॉस होना ही चाहिए। दूसरा केस क्या होगा, साइडवेज चला गया। अगर साइडवेज चला गया तो थीटा डीके की वजह से आपको लॉस होगा। तो आपकी प्रोबेबिलिटी कितनी हुई, वन बाई थ्री, जो कि होता है थर्टी थ्री परसेंट के आसपास। तो काफ़ी कम प्रोबेबिलिटी हमें देखने को मिलती है Option Buying के केस में। अब चलते हैं पिछले स्लाइड में जिसमें हमें इन सभी टर्म्स के बारे में लिखा था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैक्सिमम प्रॉफिट अनलिमिटेड, जैसा कि हमने रिलायंस को बाय किया था 2800 का put option, और प्राइस अगर यहाँ से नीचे गिरता चला जाता है तो हमें प्रॉफिट कितना भी हो सकता है। उसके बाद हमने देखा था मैक्सिमम लॉस, हमने कितने में बाय किया था 12,250 में। तो क्या हो सकता है मैक्सिमम लॉस कितना होगा, जितना हमने प्रीमियम पे किया है। क्योंकि अगर एक्सपायरी के दिन क्या होता है, प्राइस अगर 2800 या अगर इसके ऊपर चली जाती है तो जो आपका जो प्रीमियम था वो 50 रुपीज़ का, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो लॉस कितना है, लिमिटेड, और ये कितना होगा, जितना आपने प्रीमियम पे किया है। ब्रेक इवन क्या होता है, आपका स्ट्राइक प्राइस माइनस प्रीमियम। एक वीडियो था ऑप्शन प्रीमियम का, उसमें मैंने इसको काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया था, लेकिन जो अभी हमने एग्जाम्पल देखा है उसके बेसिस पे भी मैं आपको समझा देता हूँ। हमने स्ट्राइक प्राइस कौन सा सेलेक्ट किया था, 2800 का, और प्रीमियम कितने का था, 50 रुपीज़ का। तो अगर एक्सपायरी के दिन 2750 पे अगर रिलायंस जो है अगर 2750 पे एक्सपायर होता तो हमें लॉस जीरो होता, मतलब कि जितना हमने 12,250 रुपीज़ पे किया होता उतना हमें मिल जाता, मतलब जीरो लॉस। उसके बाद आरओआई काफ़ी हाई, क्योंकि प्रॉफिट जो है वो अनलिमिटेड है जबकि लॉस लिमिटेड है। कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा पैसा ये बनते हैं Option Buying में, तो प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई होती है, सॉरी आरओआई काफ़ी हाई होती है। बात करते हैं प्रोबेबिलिटी की, जैसा कि हमने देखा था, हमने प्रेडिक्ट किया कि डायरेक्शन जो है वो नीचे होना चाहिए, लेकिन इसके अलावा भी दो केसेस बन सकते हैं, प्राइस ऊपर चला गया या साइडवेज हो गया। तो आपकी जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो वन बाई थ्री है। मैथ के बेसिस पे आपका आएगा thirty three point three percent.
तो आप देख सकते हैं आपकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी लो होती है, लेकिन आपका आरओआई काफ़ी हाई होता है। तो I hope कि आपको इस स्लाइड में सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आई है तो वीडियो को फिर से रिपीट करके देखें और जो मैंने एग्जाम्पल दिया है उसको भी फिर से समझने की कोशिश करें, खुद पेपर पर लिखें और समझें। अब आइए हम लोग ये सीखते हैं कि किस तरह से पे ऑफ चार्ट को रीड किया जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने 30 जून का 16,200 का put option को बाय किया है। अगर यहाँ पर साइन अगर प्लस है तो मतलब इसका क्या होता है, बाय का। तो इसे कहते हैं POP, that is called probability of profit. तो आपकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, 35%। जैसा कि अभी हमने एग्जाम्पल में समझा था कि हमने क्या प्रेडिक्ट किया कि प्राइस जो है वो नीचे गिरनी चाहिए, लेकिन इसके अलावा भी दो केसेज हैं, एक है ये ऊपर जा सकता है और दूसरा ये साइडवेज जा सकता है। तो हमारी जो प्रोबेबिलिटी होती है वो वन बाई थ्री होती है। तो Option Buying के केस में आपको जो प्रोबेबिलिटी मिलेगी वो मिलेगी थर्टी टू फोर्टी परसेंट के आसपास। जब भी आप पे ऑफ चार्ट किसी भी put option को बाय करते हैं तो देखेंगे तो थर्टी टू फोर्टी परसेंट ही आपको प्रोबेबिलिटी मिलेगी। बात करते हैं मैक्सिमम प्रॉफिट का। जैसा कि अभी मैंने आपको एग्जांपल में समझाया था कि 2800 का हमने put option बाय किया था, हो सकता है वहां से वो 200-300 पॉइंट गिर जाए, तो आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट होता है वो अनडिफाइन होता है, क्योंकि ये कितना भी नीचे जा सकता है, जितना नीचे जाएगा उतना प्रॉफिट हमें होगा। मैक्सिमम लॉस, अगर आप इसको 272.95 को अगर 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 13,648 का। जैसा कि आप देख सकते हैं एस्टिमेट मार्जिन, देखिए अगर आप Option Buying कर रहे हैं तो आपको पूरा प्रीमियम पे करना पड़ता है। तो हमने कितना प्रीमियम पे किया, 13,648 का, और मैक्सिमम लॉस भी हमें इतना ही होगा, क्योंकि अगर मान लीजिए जो निफ्टी है 16,200 या इसके ऊपर अगर क्लोज करती है तो ये जो प्रीमियम की जो वैल्यू है इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो। अब बात करते हैं मैक्सिमम रिस्क रिवॉर्ड की। देखिए यहाँ पर रिवॉर्ड जो है वो अनडिफाइन है और एक वैल्यू डिफाइन है। तो जब भी आप इसको कैलकुलेटर या किसी भी चीज़ में कैलकुलेट करेंगे तो ये जो वैल्यू आती है वो आती है not available. अब आइए बात करते हैं ब्रेक इवन का। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ब्रेक इवन एक ऐसा पॉइंट या प्राइस होता है, अगर निफ्टी वहां पर अगर एक्सपायर हो तो आपको जो लॉस होता है वो होता है जीरो। और मैंने आपको क्या फॉर्मूला दिया था, स्ट्राइक प्राइस, लेट से एस टी इसको लिखते हैं माइनस प्रीमियम। तो 16,200 में अगर 272.95 अगर माइनस करेंगे तो ये आएगा 15,927। अगर 16,200 में 273 माइनस करेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी, 15,927। यहाँ पर इसने 0.5 को यहाँ पर कंसीडर नहीं किया है तो 273 माइनस करिएगा तो ये वैल्यू इतनी आएगी। Total PNL, total PNL zero इसलिए है क्योंकि जस्ट अभी हमने पुट ऑप्शन को बाय किया है। नेट क्रेडिट, क्रेडिट कभी भी ऑप्शन बायर को नहीं मिलता है, ये एक डेबिट स्ट्रैटेजी है। जब भी आप ऑप्शन बाय करते हैं तो आपको पैसे पे करने पड़ते हैं, और क्रेडिट कब होता है? जब आप ऑप्शन को सेल करते हैं। बेस्ट एग्जाम्पल है जैसे कि हर मंथ फर्स्ट तारीख को आपकी सैलरी आपके अकाउंट में क्रेडिट होती है। आप जाके उस मैसेज को देखिए, वहां पर लिखता है क्रेडिट, और जब भी आप स्पेंड करते हैं तो उसे लिखता है डेबिट। तो यहाँ पर आपने क्या किया है, आपने बाय किया है, तो नेट क्रेडिट जीरो होता है। एस्टिमेटेड मार्जिन, जैसा कि मैंने आपको बताया, इस प्रीमियम को बाय करने में जितना पैसे लगेंगे उसे कहते हैं एस्टिमेटेड मार्जिन और प्रीमियम। तो I hope कि जो पुट ऑप्शन के बारे में जितनी भी जानकारी होगी वो आपको समझ में आ गई होगी। आपको ये पता चल गया होगा कि कौन सी स्ट्रैटेजी यूज करनी चाहिए, मैक्सिमम लॉस कितना होता है और किस तरह से पे ऑफ चार्ट को रीड किया जाता है। तो I hope कि इस वीडियो में आपको कुछ नॉलेज मिला होगा। Thanks for watching.